नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल गुट हेल्ट चिप्स में स्वागत है दोस्तों बच्चों के लिए हाने कारक होता है चाय का सेवन अडिक्तर बच्चे दूद पीनी में बहुत आनाकानी करते हैं बच्चों के लिए दूद का सेवन बहुत जरूरी होता है दूद में भरपूर मात्रा में केल्शियम पाया जाता है जो बच्चों की हड्डियों को मजबूत बनाने का काम करता है कुछ माएं अपने बच्चों को दूद पिलाने के लिए दूद में थोड़ी सी चाय मिला कर दे देती है अगर आप दूद में एक बून भी चाय मिला देते हैं तो इससे दूद के पूरे फाइदे खत्म हो जाते हैं और साथ ही आपके बच्चे की सेहत को भी बहुत नुकसान पहुँच सकता है अगर आपका बच्चा चाय पीता है तो इससे उसकी हड़ियों और दांतों में दर्ध हो सकता है आगे चाकर ये दर्ध बच्चों को बहुत नुकसान पहुँचा सकता है नमबर दो चाय का असर छोटे बच्चों के लिए बहुत रानिकारक होता है चाय पीने से बच्चों के शरीड में केल्श्यम की कमी हो सकती है नमबर तीन जो बच्चे रुजाना चाय पीते हैं उनकी लंबाई नहीं बढ़ती है इसके अलावा बच्चों की मानसपेश या भी सही तरीकी से न्रोथ नहीं करपाती है नमबर चार बच्चों को चाय देने से उन्हें नींद ना आने की समय स्या हो सकती है चाय में भरपूर मात्रा में कैफीन मौझूद होता है जो बच्चों के अंदर नीद सम्बंधी विकार पैदा कर सकती है चाय पीने से बच्चों की एकागरता और सक्रियता पर बुरा असर पड़ता है दोस्तों में आप तक नई नई वीडियो पहुचाती रहू इसके लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले तक यू